ਰਾਜਧਾਨੀ Chandigarh ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਤੀ ਗੁੱਲ। ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ, ਪਰ 10 ਵਜੇ ਤੱਕ, ਰਾਤ 10 ਵਜੇ ਤੱਕ 100% ਬਿਜਲੀ ਬਹਾਲ ਕਰਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੱਕ 80% ਬਿਜਲੀ ਬਹਾਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਭਲਕੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ 10 ਵਜੇ ਰਾਤ ਤੱਕ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿ 100% ਬਿਜਲੀ ਨੂੰ ਬਹਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। 80% ਬਿਜਲੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਬਹਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਸੋ Chandigarh ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਅਦਾਲਤ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮਾਮਲਾ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਰਾਜਧਾਨੀ Chandigarh ਦੇ ਵਾਸੀ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਨ।
तो सिटी ब्यूटीफुल एक बार फिर अपने ब्लैकआउट से बाहर आ रहा है और इसका अगर श्रेय जाता है तो वो आर्मी को जाता है, मिलिट्री की इंजीनियरिंग सर्विसेज को जाता है और इसीलिए हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं इस वक्त principal director and adviser civil military services western command colonel Jasdeep Sandhu ji. Uh, sir, सबसे पहले तो जानना चाहेंगे कि मिलिट्री ने Chandigarh को आके इस आ, जो आधी Chandigarh अंधेरे में डूब गई थी उससे बाहर निकाला, कब आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंची, कब मिलिट्री ने इस पूरे केस को टेकअप किया?
आ, सबसे पहले तो आ, मैं उन सब लोगों का इंक्लूडिंग मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का आभार प्रकट करूंगा वेस्टर्न कमांड के बिहाफ के ऊपर, जिन्होंने मिलजुल के इस क्राइसिस को दूर करने की कोशिश की है। हेडक्वार्टर वेस्टर्न कमांड को Chandigarh एडमिनिस्ट्रेशन से लगभग शाम को साढ़े सात बजे ये रिक्वेस्ट आई और इस रिक्वेस्ट के अंदर ये बताया गया कि अगर हम किसी तरह से ये जो क्राइसिस है इलेक्ट्रिसिटी का, इसको रिस्टोर कर सकते हैं। हमारे हेडक्वार्टर्स ने फैसला लिया, वेस्टर्न कमांड ऑपरेशंस ब्रांच और हाईएस्ट लेवल पे आर्मी कमांडर ने फैसला किया कि इस सिटी ब्यूटीफुल की रेस्टोरेशन के अंदर मदद की जाएगी।
जी।
हमारी टीम्स Chandigarh एडमिनिस्ट्रेशन के साथ लगभग आठ बजे हमने मीटिंग की, सिचुएशन को असेस किया। असेस करने के बाद ये पाया कि किस किस जगह पे प्रॉब्लम है।
जी।
उसके अंदर हमारे टेक्निकल टीम के चीफ इंजीनियर जनरल चड्डा के नीचे काफ़ी होनहार ऑफिसर्स जो डायरेक्टर लेवल के ऑफिसर्स हैं और जो टेक्निकल ऑफिसर्स हैं मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज के, उनको डिप्लॉय किया गया।
जी।
लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की मदद से हम लोगों ने जो इनके पावर ग्रिड थे सेक्टर 56, 52 और 43 के अंदर उसका मुआयना किया और उसके फॉल्ट्स को अपने मद्देनज़र रखते हुए उनको रिजॉल्व करने की कोशिश की। जब हमने असेस किया कि ये जो फॉल्ट्स हैं वो बेसिकली 56 सेक्टर के अंदर जो मेन पावर ग्रिड 66 केवीए का है उसका जो फॉल्ट कंट्रोल लाइंस है और जो फॉल्ट दिखाने का सिस्टम है वो डिस्चार्ज था। उसी वक्त रात को बड़े जनरेटर सेट्स के साथ उनको चार्ज किया गया। चार्ज करने के बाद उनके फॉल्ट्स को आइडेंटिफाई किया गया। आइडेंटिफाई करने के बाद इन सारी चीज़ों को रिस्टोर किया गया। इसके दौरान लगभग हमारे ऑफिसर्स, आठ करीब ऑफिसर्स, अबाउट दस जेसीओस और 65 अदर रैंक्स को रात को दो बजे डिप्लॉय कर दिया गया।
जी।
डिप्लॉय करने के बाद सुबह लगभग हमने जो मेन फीडर्स थे उनको ठीक कर दिया और मेन फॉल्ट लाइंस को क्लियर कर दिया। उसके बाद हमने ये भी कोशिश की कि और भी जो संख्या में मैन पावर है उसको लाया जाए और उस मैन मैन पावर से हमने दिल्ली से, पटियाला से, अंबाला से अपनी मैन पावर बुलाई और वो टेक्निकल मैन पावर यहाँ पे आ चुकी है और वो भी हमारे साथ मदद कर रहे हैं।
जी। सर, अब तक आ, कितनी जगह जो बिजली है वो रिस्टोर की जा चुकी है, कितने परसेंटेज और कितनी और होना बाकी है?
लगभग सत्तर परसेंट जो फॉल्ट्स थे इन फीडर्स के अंदर उनको रेक्टिफाई किया जा चुका है। बाकी थर्टी परसेंट को एग्जामिन किया जा रहा है और उम्मीद करते हैं कि शाम तक बाकी फॉल्ट्स भी ठीक हो जाएंगे।
जी।
जो मेन 66 केवीए का ये स्टेशन है इसके फॉल्ट्स सारे दूर किए गए हैं। 53 सेक्टर के जो सिक्सटी सिक्स केवीए है उसको रिस्टोर किया गया है और फिर 43 सेक्टर का जो स्टेशन है उसको रिस्टोर किया गया है। उसके अलावा Punjab से पावर आनी शुरू हो गई है। जो टेक्निकल फॉल्ट की वजह से वो पावर को रोक दिया गया था, उस पावर को हम वापस ले आए हैं और लगभग 70 से 80 परसेंट जो Chandigarh के अंदर जो फीडर्स हैं उनके अंदर इलेक्ट्रिसिटी जा रही है।
जी।
इसके अलावा इसके अलावा जो बाकी फॉल्ट्स हैं वो फॉल्ट्स जो हैं वो फीडर से आगे लाइंस जाती हैं। हमने अपने मैन पावर को और लाइनमैन को डिप्लॉय कर दिया है। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की मदद से, उनके गाइड्स की मदद से हम उन फॉल्ट्स को भी जो एंड फॉल्ट्स होते हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे।
जी। सर, एक चीज़ टेक्निकली समझनी ज़रूरी है कि ये जो इतनी जगह Chandigarh में जो लाइट्स गई, लगभग सभी सेक्टर्स में लाइट्स नहीं थी, इनके पीछे का मेन कारण क्या रहा? ये power cuts लगे थे, सप्लाई बंद हो गई थी, मेन कारण इसके पीछे का क्या रहा? क्योंकि अमूमन Chandigarh में एक साथ इतनी जगह बिजली नहीं जाती।
ये जो फॉल्ट्स आए हैं बेसिकली स्ट्राइक की वजह से आए हैं। जब टेक्निकल टीम्स
ये डेलिबरेटली कट थे या किस तरह थे, स्ट्राइक की वजह से क्यों?
स्ट्राइक की वजह से इसलिए थे कि शायद वो जो टेक्निकल मैन पावर थी वो इन 66 केवीए जो जनरेटर जो स्टेशंस हैं उनको मॉनिटर करते हैं और जब ठीक तरीके से वो मॉनिटर ना कर पाए, उनके जो सेट्स हैं वो चार्ज ना हो पाए, तो वो जो फॉल्ट्स हैं वो आइडेंटिफाई नहीं हुए, तो इस इस कारणवश ये क्राइसिस आए हैं।
जी। जी। जी सर, शहर में अगर सड़कों पे हम जाते हैं तो ट्रैफिक व्यवस्था Chandigarh की जो है उसकी अब देश भर में प्रशंसा होती है, लेकिन इस वजह से वो भी कहीं ना कहीं प्रभावित हुई। कैमरास, ट्रैफिक लाइट्स वो सब भी बंद हो गए, क्या वो चीज़ें भी अब सब रिकवर हो रही?
जैसे जैसे जिन जिन सेक्टर्स के अंदर फीडर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पहुंचेगी तो वो सारी चीज़ें भी रेक्टिफाई हो जाएंगी। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं हिज एक्सेलेंसी गवर्नर Punjab जो कि यूटी के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, यहाँ के एडवाइज़र और जितनी तमाम एडमिनिस्ट्रेशन है वो रात भर उन्होंने हमारे साथ मिलके काम किया है और वेस्टर्न कमांड के साथ कंधे पे कंधे से कंधा मिला के काम किया है। हम इस एडमिनिस्ट्रेशन के आभारी हैं कि उन्होंने हमारे को वो टेक्निकल मैन पावर ऐसी दी जिसके हम ठीक टाइम पे यहाँ पहुँच सके और इसको आइडेंटिफाई कर सके।
सर, स्ट्राइक अभी भी कंटिन्यू चल रही है, अभी के लिए तो आपने जो बिजली है, आपकी जो टेक्निकल टीम्स हैं वो लगी हुई हैं, लेकिन कब तक आपकी जो सर्विसेज हैं आप ये प्रोवाइड करते रहेंगे, क्योंकि स्ट्राइक तो अभी खत्म होती हुई नजर नहीं आ रही है?
हम इस इलेक्ट्रिसिटी को मेंटेन करने की पूरी कोशिश करेंगे और उम्मीद करते हैं कि ये जो स्ट्राइक है जिसकी बातचीत चल रही है वो जल्द से जल्द खत्म हो जाएगी।
जी, बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। तो ये थे हमारे साथ कर्नल जसदीप संधू, जिन्होंने बताया कि किस तरह से मिलिट्री ने पूरी सिचुएशन को टेकअप किया और बताया कि 70% बिजली जो है वो Chandigarh में वापस आ चुकी है और अलग-अलग एरिया से, आसपास के इलाकों से जो चीफ इंजीनियर्स हैं और एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने उनकी टीम को ज्वाइन किया है और वो सभी बची हुई क्षेत्रों में जहाँ बिजली नहीं है उसे भी वापस लाने का प्रयास कर रहे हैं। कैमरा पर्सन भरत के साथ साक्षी शर्मा, जी मीडिया, Chandigarh.